हेलो दोस्तों, welcome to your channel. दोस्तों आज हम सेकंड Chapter शुरू करेंगे on page number 11, multiplication and division of integers. तो हमने ऑलरेडी GEOMETRICAL CONSTRUCTIONS complete कर चुके हैं, ओके। तो वो वीडियो, वो भी वीडियो नहीं देखे तो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में इसके लिंक भी दे दूंगा और पूरे प्रैक्टिस सेट के साथ में वो लिंक है दोस्तों, तो आप वो भी जाके अच्छे से इसको सॉल्व कर सकते हैं। तो चलिए आज शुरू करते हैं हमारा ये नया video, multiplication and division of integers. दोस्तों Multiplication आपको जैसे पता ही है, मल्टीप्लाई करना, ओके। Division जैसे आपको डिवाइड करना है, ओके। और इंटीजर्स ये एक होल, पॉजिटिव और नेगेटिव नंबर्स होते हैं, जैसे कि, अ, इंटीजर्स ज़ीरो से भी शुरू होते हैं, ज़ीरो वन टू थ्री, और यहाँ से नेगेटिव में भी होते हैं, सो minus one minus two minus three and ये सब इन्फिनाइट होते हैं, यानी कि नेवर एंडिंग नेचुरल नंबर्स होते हैं, ओके। तो इस तरह से अब यहाँ पर हम करेंगे, अ, Division और Multiplication integers के। तो बहुत ही ईजी Chapter है, ओके। हमने सिक्स स्टैंडर्ड में ऑलरेडी पढ़ चुके हैं। In the previous class we have learn to add and subtract integers. हमने एडिशन और सब्ट्रैक्शन इंटीजर्स के देख चुके हैं, okay. Using those methods fill in the blanks below. तो वही मेथड को हम अप्लाई करेंगे और यहाँ पर कुछ फिल इन द ब्लैंक्स से कुछ एक्टिविटी ये कंप्लीट करेंगे। दोस्तों बहुत ईजी है। फाइव प्लस सेवन ट्वेल्व, ओके, कितना सिंपल है। देखिए ten, now plus into minus is minus, so ten minus five is five, okay. Minus four plus three minus one, कैसे आया दोस्तों ये? Minus into plus is minus, so four minus three कितना हो रहा है, वन हो रहा है। ये बड़े वैल्यू के साथ में माइनस साइन है तो आंसर के साथ में भी माइनस साइन लग जाएंगी, ओके। अब देखिए यहाँ पर माइनस सेवन और माइनस टू, तो यहाँ पर हो रहा है ये minus nine, okay, because minus is minus into minus is plus, okay. Seven plus two is nine, sign minus की लगाएंगे हम लोग। यहाँ पर भी प्लस एट है प्लस थ्री है, so eight minus three is again five, okay. चलिए यहाँ पर माइनस इंटू माइनस क्या हो जा रहा है, देखो यहाँ पर मल्टीप्लाई की साइन हाइड है, minus into minus is plus, so eight plus three is eleven, okay. तो दोस्तों ये साइन है, ओके, गोल्डन रूल्स है, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, आप लोग भी अच्छे से इसको नोट्स में लिखिए। गोल्डन रूल्स, प्लस को प्लस से मल्टीप्लाई करेंगे तो प्लस ही होता, okay. So plus into plus is plus, minus into minus is again plus, okay, plus into minus is minus and minus into plus is minus, okay. Easy एकदम समझना। देखिए इसको ऐसे भी समझ सकते हैं, सही को सही कहना सही होता है दोस्तों, गलत को गलत कहना सही होता है, और सही को गलत कहना गलत होता है, और गलत को भी सही कहना गलत ही होता है। तो इस तरह से भी हम इसको समझ सकते हैं। So very important golden rules, जब भी ये साइन का आएगा तो ये गोल्डन रूल्स हम अप्लाई करेंगे, ओके।
Now second activity में यहाँ पर ये भी देख लेते, write a number in each bracket to obtain the answer three. यहाँ पर इस तरह से आंसर लेना ब्रैकेट में जिसका आंसर यहाँ पर थ्री आए इन ईच ऑपरेशंस। ओके, तो बहुत सिंपल है दोस्तों, यहाँ पर ये वाला देख लेते सबसे पहले फोर माइनस, अब यहाँ पर मैं कौन सी वैल्यू डालूँ तो थ्री आएगा, तो वन डालते हैं हम लोग। सो फोर माइनस वन देखो थ्री हो गया, चेक भी कर सकते हैं हम लोग। सेवन प्लस, अब यहाँ पर हम माइनस फोर डालेंगे तो थ्री आ जाता है। देखिए plus into minus is minus, plus into minus minus, so seven minus four is three. Okay, now nine minus क्या डालना होगा यहाँ पर अपने को, थ्री लाने के लिए सिक्स डालना होगा। ओके, अगेन यहाँ पर now minus eight plus, अब थ्री लाने के लिए यहाँ पे अपने को इलेवन लिखना होगा। क्यों? क्योंकि minus into plus is minus, so eight eleven minus eight is three. Check the bigger value sign, तो बड़े वैल्यू के साथ में साइन यहाँ पर प्लस में, तो हम यहाँ पर प्लस थ्री लिखेंगे। ओके, चलिए यहाँ पर देख लेते हैं माइनस फाइव, और यहाँ पर क्या डाल सकते हैं हम लोग, माइनस फाइव माइनस में एट डालता हूँ दोस्तों। कैसे? देखिए ये minus five minus into minus क्या हो जाएगा, ये एट हो जाएगा। Okay, so minus five plus eight क्या हो रहा है, देखो यहाँ पर थ्री भी हो रहा है। ओके, चलिए one more, now minus six plus यहाँ पर थ्री कैसे आएगा, यहाँ नाइन डालना होगा हमें। कैसे? Minus into plus is minus, so six, nine minus six is three, बड़े वैल्यू के साथ में साइन यहाँ पर प्लस में, तो यहाँ पर प्लस थ्री भी है। ओके, तो इस तरह से हम ये एक्टिविटी को दोस्तों कंप्लीट कर सकते हैं, बहुत ईजी है ये। ओके, चलिए आगे देखते हैं Multiplication of Integers. कुछ एक्सप्लेनेशन है ये, पढ़ लेते हैं हम लोग ये भी। चलिए, Mayuri's bicycle got punctured on the way back from school and she did not have enough money to get it repaired. Sushant, Snehlal and Kalpana lent her 5 rupees each. Then she borrowed 15 rupees altogether and got the bicycle repaired. Okay, Mayuri घर से रिटर्न आ रही थी तो स्कूल से उसकी जो बाइक है वो पंक्चर हो गई, बाईसाइकिल। ओके, उसके पास पैसे भी नहीं थे, तो सुशांत ने, स्नेह स्नेहलाल ने और कल्पना ने, स्नेहाल ने, कल्पना ने उन्हें पाँच रुपये क्या दिए, उधार दिए। फिर वही पाँच पंद्रह रुपये हो गए all together and got the bicycle repair. उसने बाईसाइकिल अपनी रिपेयर कर ली। We show borrowed money, okay, और डेप्ट। ओके, जब भी हम उधार लेते हैं या बोरो करते हैं तो हम डेट से इस्तेमाल करते हैं, तो using the which sign, minus sign. Okay, so that is Mayuri had a debt of fifteen rupees, तो मयूरी के पास पंद्रह रुपये उधार हो गए और Mayuri had minus fifteen rupees, ऐसा भी बोल सकते हैं। ओके, तो फिर बाद में यहाँ पर दिया हुआ है दोस्तों कि minus five minus five minus five minus fifteen rupees होते हैं। ओके, तो मयूरी ने ऑलरेडी वो डेट नेक्स्ट डे पे कर दिया। तो इस तरह से माइनस साइन भी आते हैं, ओके, अपने इंटीजर्स में जब भी हम मल्टीप्लाई करें तो। ओके, तो चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग पेज नंबर इलेवन पे चलते हैं।
तो इसी तरह से यहाँ पर भी कुछ एक्टिविटी है, सेम वैसी है माइनस साइन वाली, तो चलिए वो भी कंप्लीट करते हैं हम लोग। अगर आप देखेंगे यहाँ पर दोस्तों तो ऑलरेडी यहाँ पर कुछ एग्जाम्पल है, minus into minus plus five three ज़ा फिफ्टीन हो गए, minus into minus plus five two ज़ा टेन हो गए। देखिए माइनस इंटू माइनस प्लस हो जा रहा है तो फाइव वन ज़ा फाइव प्लस में आंसर आ रहे, minus five into zero zero तो जीरो के not be negative तो जीरो आ रहे, माइनस फाइव इंटू वन तो minus five, minus five into two तो फाइव टू ज़ा टेन हो रहे, साइन माइनस की लगाएंगे, एक साइन है तो आंसर के आगे साइन लगेंगी। Okay, minus five into three तो फाइव थ्री ज़ा fifteen, minus five into four minus twenty. Okay, अब यहाँ पर देखते हैं दोस्तों माइनस इंटू माइनस प्लस हो रहा है तो सिक्स थ्री ज़ा क्या आएगा यहाँ पर एटीन, तो आपको लिखना होगा eighteen. Okay, again minus into minus plus, so six two ज़ा ट्वेल्व, तो यहाँ पर लिखेंगे हम twelve, minus into minus plus six one ज़ा सिक्स, तो आंसर भी प्लस में आएगा the six, minus six into zero, so answer remain zero only, minus one into one minus six into one, so six one ज़ा सिक्स, साइन माइनस की लगेंगी। ओके, एक साइन लगेगी तो आंसर के साथ में आएगा। सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व, तो ट्वेल्व लिखेंगे हम, ये साइन भी लगाएंगे माइनस के आगे। सिक्स थ्री ज़ा एटीन, तो हम एटीन लिखेंगे और ये साइन एक है उसके आगे माइनस एटीन भी लगेगा। सिक्स फोर ज़ा ट्वेंटी फोर, सो ट्वेंटी फोर लिखेंगे हम, साइन माइनस की भी लगाएंगे। ओके, तो यहाँ पर सेवन का भी है, minus into minus plus, seven three ज़ा ट्वेंटी वन, तो answer twenty one, minus into minus plus, seven two ज़ा फोर्टीन, तो ये फोर्टीन भी है यहाँ पर, minus into minus plus, तो सेवन वन ज़ा सेवन, तो माइनस सेवन इंटू जीरो, तो ये जीरो ही जाएगा दोस्तों answer. Minus seven into one, एक ही साइन है तो आंसर के साथ में साइन लगेगी, minus seven, seven to ज़ा फोर्टीन, तो हम फोर्टीन लिखेंगे और ये माइनस साइन भी लिखेंगे। सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन, सो ट्वेंटी वन साइन भी माइनस लगेंगी और इस तरह से सेवन फोर ज़ा ट्वेंटी एट, तो हम यहाँ पर लिखेंगे ट्वेंटी एट और ये साइन भी माइनस लगेंगे। तो देखिए दोस्तों कितना सिंपल है, कितना ईजी है। गोल्डन रूल्स जो मैंने पीछे लिखा था आपको याद करने होंगे अच्छे से। ओके, ये टेबल भी अपने नोट्स में कंसिडर करना होगा। ओके, और वही गोल्डन रूल्स देखिए यहाँ पर लिखा हुआ भी है दोस्तों, positive number into positive number तो पॉजिटिव नंबर ही होता है, यानी कि प्लस इंटू प्लस प्लस ही होता है। Positive number into negative number तो नेगेटिव ही है, यानी कि प्लस इंटू माइनस माइनस होता है यहाँ पर, माइनस यानी कि negative number into positive number negative number होता है। ओके, ये माइनस we यानी कि नेगेटिव है दोस्तों। Okay, so minus into minus यहाँ पर देखिए प्लस भी होता है। तो इस तरह से ये गोल्डन रूल्स भी हम लोग अच्छे से इसको देखेंगे। ओके, और अपने नोट्स में भी इसको लिखेंगे, इंपॉर्टेंट है ये, पहली बार आप इसको देख रहे हैं अच्छे से। ओके, चलिए Practice Set 8 भी लेते हैं दोस्तों, बहुत सिंपल है, बहुत ईजी है ये। कुछ एट क्वेश्चन है इसके, तो मल्टीप्लाई करना है इसको, नेगेटिव पॉजिटिव नंबर भी है, तो गोल्डन रूल्स का भी हम लोग इस्तेमाल करेंगे अच्छे से। ओके, तो मैंने ये पूरे क्वेश्चंस अपने नोटबुक में लिख के रखा हूँ क्योंकि हम सिस्टमेटिक नोट्स बना रहे हैं और आपके लिए भी, आपको भी सिस्टमेटिक नोट्स बनाना है। ओके, तो चलिए Practice Set 8 को भी हम लोग अच्छे से, अ, कवर करते हैं। तो बहुत सिंपल है दोस्तों, इसके भी आंसर देखिए ना, माइनस इंटू माइनस क्या हो रहा है, ये प्लस हो रहा है। सो फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, तो ये अपना पहला आंसर आ गया थर्टी फाइव। ओके, सो नाइन सिक्स ज़ा, दोस्तों आपको मालूम है नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर, टेबल लर्न करना होगा अगर टेबल लर्न नहीं है बच्चों आपको। नाइन सिक्स ज़ा फिफ्टी फोर और ये साइन को भी आपको लगाना होगा, तो ये माइनस फिफ्टी फोर, ये भी आंसर आ गया अपना। ओके, देन नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, तो हम लिखेंगे यहाँ पर थर्टी सिक्स, एक साइन है तो आंसर के साथ में भी लगेंगी वो साइन। ओके, तो माइनस थर्टी सिक्स ये भी हो गया। देन एट सेवन ज़ा फिफ्टी सिक्स, तो हम यहाँ लिखेंगे फिफ्टी सिक्स और ये साइन को भी लगाएंगे आगे क्योंकि एक ही साइन है। Now minus into minus plus, देखो दोस्तों माइनस इंटू माइनस क्या हो गया, ये प्लस हो गया। सो वन ट्वेंटी फोर वन ज़ा वन ट्वेंटी फोर ही रहेगा आंसर। ओके, चलिए अब यहाँ पर भी minus into minus plus, so twelve seven ज़ा एटी फोर, टेबल लर्न है हमें। ओके, तो इस तरह से एटी फोर लिख लेंगे। देन सिक्सटी थ्री सेवन ज़ा फोर फोर्टी वन। ओके, देख लेते हैं, देखिए माइनस इंटू माइनस ये प्लस हो जा रहा है आपका। थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, तो ये वन लिखेंगे, टू कैरी, फिर सेवन सिक्स ज़ा फोर्टी टू, फोर्टी टू प्लस टू कितने हो रहे हैं फोर्टी फोर, तो ये फोर फोर्टी वन ये आपका आंसर भी आ जा रहा है। ओके, देन सेवन इंटू फिफ्टीन या फिफ्टीन इंटू सेवन एक ही बात होती है। ओके, सेवन इंटू फिफ्टीन हंड्रेड एंड फाइव हो रहा है, यानी कि फिफ्टीन सेवन ज़ा हंड्रेड एंड फाइव, और ये साइन भी आपको यहाँ पर माइनस की लगानी होगी। तो दे-, देखिए दोस्तों कितना सिंपल था ये। ओके, ध्यान से करना है आपको, साइन की तरफ बिल्कुल ध्यान देना है आपको अच्छे से, और टेबल में इसको कन्वर्ट करके लिख देना। ओके, बड़े बड़े टेबल आए तो डरने की कोई बात नहीं दोस्तों, आप एक छोटा सा रफ वर्क करके भी बाजू में सॉल्व कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पर ये गोल्डन रूल भी लिख लेता हूँ, आप इसको भी लिखिए अच्छे से नोट्स में। Okay, golden rules of maths important है ये। ओके, आगे चल के आपको बहुत काम आएगा ये। तो हम लोग गोल्डन रूल्स भी लिखते हैं अच्छे से। तो क्या है गोल्डन रूल्स, अभी हमने देखे plus into plus, plus into plus क्या होता है, ऑपरेशन प्लस होगा। Okay, so minus into minus again plus, ठीक है ना। फिर बाद में प्लस इंटू माइनस माइनस होगा, और माइनस इंटू प्लस ये भी माइनस होगा। तो इस तरह से ये गोल्डन रूल्स भी आप अच्छे से लिखेंगे, इनको समझेंगे। ओके, फिर नेक्स्ट Practice Set के लिए हम जल्द से जल्द आएंगे। आपको ये वीडियो कैसा लगा दोस्तों, अगर वीडियो अच्छा लगा तो पहली बार इस चैनल पर आए तो SUBSCRIBE कर लेना, और डेली मैं आपके लिए इसी तरह से वीडियो लाता रहूँगा, अ, Class 7 के और, अ, क्लास 9, 10th, 11, 12 के भी हम वीडियो लाते रहेंगे मैथ्स के लिए। ओके, तो देखते रहना ZoyaMathsAcademy. Thank you very much, thanks for watching, take care of yourself.
Hello students, welcome to your channel. दोस्तों आज हम प्रैक्टिस सेट नंबर 9 लेंगे। ओके, पेज नंबर 14 पे ऑलरेडी हमने प्रैक्टिस सेट नंबर 8 ले चुके हैं। ओके, अगर वो वीडियो नहीं देखे तो मैं ऊपर डिस्क्रिप्शन में, ऊपर आई बटन में इसका लिंक भी दे दूंगा। और दोस्तों नीचे डिस्क्रिप्शन में भी GEOMETRICAL CONSTRUCTIONS के पूरे प्रैक्टिस सेट के लिंक है। अगर वो वीडियो अगर आपने नहीं देखे तो वो भी वीडियो देखिए, अच्छे से आपको ये चैप्टर भी समझ में आएगा। तो चलिए शुरू करते हैं आज का हमारा नया video practice set number 9, पूरा ये Division of Integers के ऊपर से। ओके, तो डिवाइड कैसे करते हैं इंटीजर्स को, तो वो देखेंगे हम लोग। ओके, आ, बहुत सिंपल है दोस्तों, बहुत ईजी है, चार ही क्वेश्चन है। तो चलो हम लोग लेते हैं इसको। ऑलरेडी मैंने नोटबुक में क्वेश्चन लिख के रखा हूँ इसके। ओके, तो एक एक करके हम इसको सॉल्व करेंगे अच्छे से एकदम, ठीक है। तो यहाँ पर क्वेश्चन देख रहे हैं आप, practice set division of integers minus ninety six divided by sixteen. Okay, तो इसके लिए अपने को टेबल्स अच्छे से लर्न होना है यहाँ पर। तो चलिए मैं शुरू करता हूँ। यहाँ पर कैसे शुरू करेंगे, minus ninety six minus ninety six divided by sixteen. Okay, इसका मतलब क्या हो गया, जब भी माइनस साइन नहीं तो आप minus one into ninety six करो, अपॉन में सिक्सटीन ले लेंगे हम लोग। ओके, अब आप देख रहे हैं यहाँ पर सिक्सटीन के टेबल में नाइन्टी सिक्स आते हैं, सिक्सटीन सिक्स ज़ा, तो हम लोग इसको कट करेंगे, सिक्सटीन सिक्स ज़ा नाइन्टी सिक्स। ओके, और फिर अगर आप यहाँ पर देखेंगे minus one into six, so therefore answer क्या आ जाएगा, माइनस वन सिक्स ज़ा सिक्स, और ये माइनस साइन लगा देंगे तो अपना आंसर आ जाएगा माइनस सिक्स। ओके, देखिए कितना सिंपल है। सेम इसको भी हम ऐसे ही करेंगे, ninety eight divided by minus one twenty eight, तो हम इस तरह से लिखेंगे इसको, ninety eight divided by minus twenty eight. Okay, तो ninety eight will remain as it is, minus one, minus के साइन में हम माइनस वन लगाएंगे और मल्टीप्लाई बाय इधर लिख देंगे हम लोग ट्वेंटी एट। ओके, तो अगर अब यहाँ पर भी देखेंगे दोस्तों, यहाँ पर फोर्टीन टू ज़ा, देखिए फोर्टीन टू ज़ा ट्वेंटी एट और फोर्टीन सेवन ज़ा नाइन्टी सिक्स, तो इस तरह से ले लेते हैं हम लोग इसको फोर्टीन टू ज़ा में और ये फोर्टीन सेवन ज़ा में। So what is remaining here, seven upon minus one into two, तो अपना आंसर क्या आ जाएगा, सेवन और ये वन टू ज़ा टू और ये साइन हम ऊपर लगा देंगे। तो इस तरह से ये माइनस सेवन अपॉन टू इसका आंसर आ जाएगा। ओके, तो चलिए थर्ड भी हम ऐसे ही करते हैं, minus fifty one divided by sixty eight. Okay, तो माइनस से इधर तो हम minus one into fifty one लेते हैं और अपॉन में इधर लिख देंगे हम लोग सिक्सटी एट। अब आप देख रहे हैं दोस्तों यहाँ पर फिफ्टी वन और ये सिक्सटी एट दोनों थर्टीन के टेबल में आते हैं ना, थर्टीन थ्री ज़ा में। ओके, सेवनटीन, सेवनटीन के टेबल में आते हैं दोस्तों। ओके, तो सेवनटीन थ्री ज़ा और यहाँ पर सेवनटीन फोर ज़ा, तो आंसर क्या हो गया अपना ये minus one into three upon में फोर, तो ये आंसर हो गया अपना वन थ्री ज़ा थ्री अपॉन में ये फोर लिख देंगे। तो इस तरह से ये आंसर भी अपना कंप्लीट हो जाएगा। ओके, तो चलिए फोर्थ क्वेश्चन की तरफ लेते हैं अभी। Thirty eight divided by minus fifty seven. Okay, तो हम इस तरह से थर्टी एट लिखेंगे as it is, minus fifty seven है तो minus one into fifty seven लिखेंगे। ओके, चलिए इसको आगे हम कैरी करते हैं। अब यहाँ पर भी देखेंगे हम लोग सेवनटीन नाइनटीन टू ज़ा, ओके, नाइनटीन टू ज़ा थर्टी एट और नाइनटीन थ्री ज़ा फिफ्टी सेवन, तो इस तरह से नाइनटीन टू ज़ा में जाएगा दोस्तों, ये नाइनटीन थ्री ज़ा में जाएगा। सो रिमेनिंग क्या बच गया टू और नीचे minus one into three, so ये टू अपॉन थ्री और ये साइन हम ऊपर लगा देंगे, so minus two upon three इसका आंसर आ जाएगा। देखिए कितना सिंपल है, इजी है एकदम, बस टेबल आपको अच्छे से लर्न होना तो ऑटोमेटिकली आंसर आपका आ जाएगा। चलिए ये भी लेते हैं हम लोग, minus eighty five divided by twenty. Okay, so minus eighty five तो हम लिखेंगे minus one into eighty five upon में लिख देंगे यहाँ पर ट्वेंटी। ओके, तो चलिए अब इसको टेबल में भी देखते हैं हम लोग। फाइव फोर ज़ा में फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी हो रहा है यहाँ पर, और ये फाइव वन ज़ा फाइव और थ्री बच गए यहाँ पर, थर्टी फाइव हो गया, फाइव सेवन ज़ा थर्टी फाइव, तो minus one into seventeen upon में four, so our final answer is one seventy ज़ा सेवनटीन, सो माइनस सेवनटीन और ये अपॉन में फोर लिख देंगे, तो इस तरह से ये अपने आंसर आ जाएंगे। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। Minus one fifty divided by minus twenty five. Okay, अब बहुत ईजी दोस्तों, यहाँ पर क्या करना है अपने को, सेम माइनस साइन है तो minus one into one fifty लिखेंगे हम लोग, और यहाँ पर भी minus one into twenty five लिखेंगे। Okay, so minus minus cut हो जाएगा, ये वन वन कैंसिल हो जाएंगे, ट्वेंटी फाइव वन ज़ा ट्वेंटी फाइव और यहाँ पर ट्वेंटी फाइव सिक्स ज़ा। ओके, तो सिक्स अपॉन वन आया, तो हम नॉर्मली डिनोमिनेटर में वन नहीं लिखते तो आपका आंसर फाइनल आंसर क्या रहेगा, सिक्स रहेगा। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आंसर आपका सिक्स आया। ओके, चलिए अब यहाँ पर दोनों तरफ माइनस साइन नहीं है तो हम क्या करेंगे, हंड्रेड डिवाइडेड बाय सिक्सटी लेंगे, one zero one zero numerator denominator में कैंसिल हो जाएंगे। अब देखिए सिक्स के टेबल में टेन नहीं आ रहे, तो आप इस तरह से करो, टू थ्री ज़ा में सिक्स हो रही है और टू फाइव ज़ा ये टेन हो रहे, तो इस तरह से फाइनल आंसर क्या आ गया अपना, फाइव अपॉन थ्री। ओके, इजी है एकदम। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। Nine divided by minus fifty four, तो हम लिखेंगे nine divided by minus fifty four, तो नाइन को हम ऐसे रखेंगे और माइनस फिफ्टी फोर है तो minus one into fifty four. अगर आप देखेंगे तो नाइन के टेबल में नाइन वन ज़ा नाइन और नाइन सिक्स ज़ा, ओके फिफ्टी फोर, तो व्हाट इज़ रिमेनिंग, वन ऊपर है और नीचे माइनस वन इंटू सिक्स है, तो वन अपॉन सिक्स तो आंसर रहेगा ही आपका, और ये साइन भी आपको लगाना है माइनस की। तो ये इस तरह से हम इसको आ, करेंगे Division of Integers को। ओके, बस टेबल लर्न होना अच्छे से हमें। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग, नाइन की तरफ जाते हैं। यहाँ पर question number nine, seventy eight divided by sixty five, तो हम लिखेंगे यहाँ पर seventy eight, okay, seventy eight divided by sixty five. अब दोस्तों देखिए सेवेंटी एट और सिक्सटी फाइव दोनों थर्टीन के टेबल में आ रहे, थर्टीन फाइव ज़ा सिक्सटी फाइव, ओके, और थर्टीन सिक्स ज़ा, तो अपना फाइनल आंसर क्या रहेगा, सिक्स अपॉन फाइव। तो इस तरह से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। चलिए अब इधर देखते हैं last question, minus five divided by three by three by three three hundred and fifteen, तो हम इस तरह से लिखेंगे minus five upon minus three one five. Okay, तो क्या करेंगे हम लोग, माइनस वन इंटू फाइव लिखेंगे, जब भी माइनस रहेंगी तो minus one into three one five लिख देंगे, minus one minus one get cancel. Okay, तो यहाँ पर फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, वन लिए यहाँ पर फिफ्टीन हो गया, फाइव थ्री ज़ा fifteen, so our final answer is one upon sixty three. तो इस तरह से इसको हम लोग सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। ओके, इजी है। चलिए अब यहाँ पर भी write three divisions of integers such that the fractional form of each will be twenty four upon five, यानी कि इसका फ्रैक्शन क्या आना, ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव आना। तो बहुत ईजी दोस्तों ये। आ, सबसे पहला लेते हैं हम लोग ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव। ओके, ये क्वेश्चन था, तो हम यहाँ पर ट्वेंटी फोर को वन से मल्टीप्लाई करेंगे और ये फाइव को भी सेम नंबर से मल्टीप्लाई करना होगा अपने। ओके, तो ये देखो आ गया आपका ट्वेंटी फोर वन ज़ा ट्वेंटी फोर और ये अपॉन में वन फाइव ज़ा फाइव, तो ये ट्वेंटी फोर डिवाइडेड बाय फाइव, ये इस तरह से पहला आंसर आ गया। अब यहाँ पर वन लिए तो फिर हम टू टू लेंगे और थ्री थ्री लेंगे। ओके, तो आपका सेम आंसर आएगा। सेकंड लेते हैं हम लोग, चलिए ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव, तो सेम मैं यहाँ पर ट्वेंटी फोर इंटू टू लिखूंगा अभी और यहाँ पर फाइव इंटू टू लिखेंगे। ओके, सो ट्वेंटी फोर टू ज़ा फोर्टी एट, और यहाँ पर फाइव टू ज़ा क्या हो रहा है दोस्तों, टेन हो रहा है, तो ये भी अपना आंसर आ गया फोर्टी एट डिवाइडेड बाय टेन। देखो ना ये फाइव टू ज़ा में, ओके, और यहाँ पर टू फाइव ज़ा टेन और ये फोर्टी, फोर्टी एट का हाफ ट्वेंटी फोर, तो देखो ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव आ रहा है इधर भी। ओके, चलिए एक और लेते हैं, ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव। अब यहाँ पर हमने न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में सेम वैल्यू टू टू लिए थे, अब थ्री थ्री लेंगे। सो ट्वेंटी फोर इंटू थ्री और फाइव इंटू थ्री लिखेंगे इधर। सो ट्वेंटी फोर थ्री ज़ा, ओके, यहाँ पर लेंगे हम लोग ट्वेंटी फोर थ्री ज़ा सेवेंटी टू और फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, तो सेवेंटी टू डिवाइडेड बाई फिफ्टीन अगर हम करेंगे तो हमारा आंसर ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव ही आएगा। ओके, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, फाइव वन ज़ा फाइव, तो इस तरह से ये आंसर अपना ट्वेंटी फोर अपॉन फाइव आ जाएगा। ओके, चलिए एक और है, यहाँ पर माइनस फाइव अपॉन सेवन है, तो इसको भी दोस्तों हम ऐसे ही करेंगे। चलिए आंसर में माइनस फाइव अपॉन सेवन तो इक्वल टू लिखेंगे, चलिए वन या टू से शुरू करते हैं हम लोग। सो माइनस फाइव इंटू टू लेते हैं और यहाँ पर सेवन इंटू टू लेते हैं, तो ये फाइव टू ज़ा टेन माइनस टेन अपॉन सेवन टू ज़ा फोर्टीन, तो ये इस तरह से होगा minus ten divided by fourteen. Okay, इस तरह से ये पहला आंसर आ जाएगा। फिर सेकंड के लिए भी हम क्या करेंगे, यहाँ पर टू लिए थे, अब थ्री लेंगे और फोर लेंगे। Okay, so minus five upon seven is equal to, so minus five into three लेंगे और डिनोमिनेटर में भी सेवन इंटू थ्री लेंगे। ओके बच्चों, सो फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन, सो माइनस फिफ्टीन और सेवन थ्री ज़ा ट्वेंटी वन। ओके, तो इस तरह से minus fifteen divided by twenty one, देखिए ना ये थ्री के टेबल में आ रहा है, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन, थ्री सेवन ज़ा ट्वेंटी वन, देखो वही आंसर आ रहा है। चलिए एक और लेते हैं हम लोग, थ्री लिए थे अब फोर लेंगे, minus five upon seven is equal to minus five into four लेते हैं और सेवन इंटू फोर लेंगे। सो फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, तो ये माइनस साइन है तो माइनस ट्वेंटी लगाए हमने, और सेवन फोर ज़ा ये ट्वेंटी एट, तो अगर इसको डिवीजन में लिखेंगे इंटीजर फॉर्म में, so minus twenty divided by twenty eight. तो इस तरह से करना है दोस्तों इसको, बहुत सिंपल है, बहुत ईजी है। ओके, चलिए एक और क्वेश्चन है अपने पास में, तो क्वेश्चन को हम लोग पहले टेक्स्ट बुक में देखेंगे दोस्तों कि क्वेश्चंस क्या बोल रहा है ये। ओके, यहाँ पर देख लेते हैं क्वेश्चंस को। Write three divisions of integers, यानी कि तीन आंसर लिखना है। सॉरी, ये the fish in the pond, यहाँ पर फिश है, पॉन्ड भी है, कैरी सम नंबर्स, नंबर्स है देखो फिश के ऊपर। ओके, Choose any four pairs to carry out for four multiplication, यानी कि चार Multiplication करना है अपने को with those numbers. Now choose four other pairs and carry out division with this number, यानी कि चार मल्टीप्लाई करना है और चार Division अपने को निकालना है। कोई भी रैंडमली नंबर लेके, ओके, कोई भी चॉइस करके नंबर हम लोग इसको निकाल सकते हैं। ओके, तो यहाँ पर एग्जाम्पल दिया दोस्तों, तो मैंने भी यहाँ पर लिख के रखा हूँ एग्जाम्पल। ओके, तो फोर Multiplication पूछा गया तो हम लोग लिखेंगे यहाँ पर four multiplications are, four multiplications are, चलिए एक एक करके लेते हैं यहाँ पर। तो कोई भी नंबर ले सकते हैं दोस्तों, यहाँ पर टेक्स्ट बुक है मेरे पास में। ओके, अगर आप देखेंगे तो उसके अंदर माइनस थर्टीन भी है। ओके, इस तरह से देख रहे हैं minus thirteen, my plus twelve, minus twenty four, plus nine. तो कोई भी रैंडमली चॉइस करो नंबर और इसको हम लोग सॉल्व करेंगे। ओके, तो मैं यहाँ पर कोई भी नंबर लेता हूँ। ओके, तो इस तरह से हम इसको लेके कर सकते हैं, जैसे कि minus thirteen into nine. Okay, so thirteen nine ज़ा हंड्रेड एंड सेवनटीन लिख देंगे और ये माइनस साइन डाल देंगे। ओके, चलिए सेकंड कोई भी रैंडमली नंबर लेते हैं, समझो nine into minus thirty seven. Okay, so thirty seven nine ज़ा ट्रिपल थ्री आता और ये माइनस साइन हमने लगा दी इसके आगे। चलिए थर्ड लेते हैं रैंडमली, ट्वेल्व इंटू थर्टीन लेते हैं दोस्तों। सो ट्वेल्व इंटू थर्टीन हंड्रेड एंड fifty six, तो ये वन फिफ्टी सिक्स होगा आपका। ओके, चलिए एक और लेते हैं, minus fifteen into minus eight लेते हैं। ओके, टेक्स्ट बुक में देखिए आप लोग अच्छे से। So minus into minus plus हो जाएगा, फिफ्टीन एट ज़ा वन ट्वेंटी। तो इस तरह से कोई भी रैंडमली आप कोई भी दो नंबर लीजिए, उसको मल्टीप्लाई कीजिए, लिख दीजिए। ओके, चलिए फोर Division भी पूछा गया तो हम लोग फोर डिवीजन्स भी लेंगे यहाँ पर। सो फोर डिवीजन्स आर, कोई भी चार नंबर लेंगे और डिवाइड करेंगे इसको हम लोग। मैं लेता हूँ minus twenty eight divided by twelve. Okay, so minus twenty eight divided by twelve लेंगे हम यहाँ पर। फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व और दोस्तों ये, और फोर सेवन ज़ा ट्वेंटी एट, तो पहला आंसर अपना ये आ गया minus seven upon three. Okay, चलिए सेकेंड लेते हैं डिवाइड, ट्वेल्व डिवाइडेड बाय नाइन, तो मैं ले रहा हूँ यहाँ पर ट्वेल्व डिवाइडेड बाय नाइन। ओके, तो नाइन के टेबल में ट्वेल्व नहीं आ रहे, लेकिन थ्री के टेबल में दोनों आ रहे, थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, तो ये सेकेंड आंसर भी फोर अपॉन थ्री आपका आ गया। ओके, चलिए थर्ड लेते हैं। Now nine divided by suppose minus twenty four, तो चलो हम लिख लेंगे nine divided by minus twenty four. Three के टेबल में ले लो इसको, थ्री थ्री ज़ा नाइन एंड थ्री एट ज़ा ट्वेंटी फोर, तो ये माइनस थ्री अपॉन एट हो गया। ओके, ये साइन माइनस के हमने इधर लगाए।
और एक और क्वेश्चन है, एक और ले लेंगे हम लोग, minus eighteen divided by minus twenty seven. चलो तो ले लेते हैं हम लोग minus eighteen divided by minus twenty seven, minus minus दोनों साइड से ये कट हो जाएगा और ये नाइन टू ज़ा एटीन होगा और नाइन थ्री ज़ा ट्वेंटी सेवन, तो ये टू अपॉन थ्री, इस तरह से ये आंसर भी आपका कंप्लीट हो गया। देखो कितना इजी था ये। तो इस तरह से हमने ये प्रैक्टिस सेट को, प्रैक्टिस सेट नाइन को भी हमने कंप्लीट कर लिया दोस्तों। ओके, तो ये वीडियो कैसा लगा मुझे कमेंट करके बताना, कुछ भी नहीं समझा मुझे कमेंट करके बताना, और वीडियो अच्छा लगे तो शेयर भी करना, लाइक भी करना, और पहली बार इस चैनल पर आए तो सब्सक्राइब भी करना। ओके, तो डेली इसी तरह से मैं आपके लिए स्टैंडर्ड सेवन के वीडियो डेली लाता रहूँगा और डेली सुबह दस से ग्यारह के बीच में आपको ये वीडियो मिलते रहेंगे। Okay, so thank you very much, thanks for watching, take care of yourself.